हलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब में उम्मित करता हूं आप सब बहुत अच्छे से होंगे मैं सुमी शर्मा टेक्नोस हैं चनल में आप सब का एक बाप फिर से स्वागत करता हूँ दोस्तों बहुत ही कडाके की सर्दी पढ़ रही है और सर्दी लगातार बढ़ती जा रही है पहाड़ों पे बरप पढ़ रही है और दिल्ली में हाड कपा देने वाली ठंड आ चुकी है ऐसे मैं हमें जबरत मैसुस होती है एक room heater की ऐसा ही एक room heater मैंने मंगाया है Amazon से जैसे कि आप देख रहे हो मेरे पास है ये बड़ा सा box और इसके अंदर है Amazon basic का solumore room heater आज की वीडियो में मैं इसकी unboxing करेंगे, review करेंगे इसे use करके भी देखेंगे तो आईए सबसे पहले कर लेते हैं इसे open और देखते हैं कैसा है ये room heater तो आज हमारे पास है Amazon basic solumore room heater ये भी बहुत ज़्यादा बिकने वाला room heater है इसकी packaging काफी simple है बिलकुल plain box हमें याँ पर मिल जाता है और box के back side इस side आप देखोगे तो यहाँ पर एक slip लगी हुई है तो इसकी जो MRP दे रखिए वो दे रखिए 2000 रूपी लेकिन Amazon पर इस समय ये आपको काफी कम कीमत में मिल जाएगा आप इसकी सारी रिटेन यहाँ से पढ़ सकते हो तो फटा फट से कर लेते हैं इसे open और देखते हैं कैसा है ये Amazon Basic का Solumor Room Heater तो यह है Amazon Basic का Solumor Room Heater यहाँ पर आप देख सकते हो ISI Mark हमें यहाँ पर मिल जाता है इसका मतलब इसकी quality काफी बेहतरीन है और देखने से ही मुझे लग रहा है इसका जो look है इसका जो design है बिल्कुल different design यहाँ पर दिया गया है बिल्कुल latest modern design हमें यहाँ पर मिल जाता है अगर इसकी build quality की बात करें तो इसकी जो plastic की quality है वो काफी premium है काफी durable plastic quality हमें यहाँ पर मिल रही है और इसके front side में आप देख सकते हो यहाँ पर हमें black color की metal की grill दी गई है तो अगर इसके color combination की बात करें बहुत ही जबरदस color combination इसका लग रहा है white and black और यहाँ पर आप देख सकते हो plastic की एक जाली दी गई है इसके अंदर fan लगा हुआ है जो fresh air है यानि यह थंडी हवा है वो यहाँ से अंदर जाएगी और यहाँ से गरम होके बाहर आएगी और यहाँ पर हमें दो control knob दी गई है इसके लाबा यहाँ पर red color का हमें एक indicator भी देखने को मिल जाता है तो यहाँ पर जो knob दी गई है जब हम इसे केवल fan पर रखेंगे तो हमारा fan चलेगा और यहाँ से थंडी हवा बाहर आएगी यानि आप इसे as a fan भी यूज़ कर सकते हो और जब आप इसे first पर करेंगे तो इसका 1000 watt का जो element है वो काम करेगा यानि 1000 watt ये power consume करेगा अगर आथ second पर कर देंगे तो इसका 2000 watt का element काम करेगा यानि इसकी जो power है वो 2000 watt power ये consume करेगा और इसके back side में आप देखोगे तो यहाँ पर कुछ air vents दी गई है जिससे कि हमारी motor ज़्यादे गरम ना हो और सबसे वड़ी चीज ये है यहाँ पर हमें एक handle भी मिल जाता इससे हम इसे easily carry कर सकते हैं उठा सकते हैं और इसे हम दोनों तरीके से रख सकते हैं एक तो हम इस तरह से भी इसे रख सकते हैं और अगर आप चाहो तो आप इसे इस तरह से भी यानि आप इसे vertical भी रख सकते हो और आप इसे horizontally भी रख सकते हो इस तरह से भी आप इसे use कर सकते हो solimo के इस room heater के अंदर हमें over double heat auto cutoff protection मिल जाती है thermal cutoff protection हमें मिल जाती है और इसके अंदर two heat settings दी गई है 1000 watt, 2000 watt इसके अलाबा अगर आप चाहो तो इसे cable fan के रूप में भी use कर सकते हो और यह है इसकी power cable power cable की length काफी ठीक ठाक है और quality भी काफी बढ़िया लग रही है यहाँ पर हमें 15 ampere का 3 pin plug दिया गया है जो की ISI mark है तो quality काफी बहतरीन है और इसे use करना बहुत ही आसान है आपको अपने 15 ampere के किसी भी यह हो चुका है on आप देख सकते हो यहाँ पर हमें एक indicator देखने को मिल जाता है हमने यहाँ पर इसे fan पर कर रखा है तो अभी हमने इसका element बंद कर रखा यानि heating option हमने इसका बंद कर रखा है तो हम यहाँ से as a fan use कर रहे है normal fan की तरह भी आप इसे use कर सकते हो और यहाँ पर जो दूसरी knob दी गई है इससे हम इसके time को control कर सकते है temperature को control कर सकते है यानि thermo state को control करने के लिए यह knob दी गई है और जब भी हमें अपने heater को on करना हो तो इस knob को हम first पर करेंगे जैसे ही आप इसको on करेंगे यहाँ से गरम हवानी start हो जाएगी अगर आपको और ज़्यादा heat चाहिए तो आप यहाँ से इसे second number पर करेंगे तो यहाँ पर और भी तेजी से यह गरम करना start कर देगा और अगर बात करेंगे कितने बड़े room को यह गरम कर सकता है तो अगर आपका 200-200 square feet का कोई भी room हो उसे यह आराम से गरम करेगा तो दोस्तों यह room meter बहुत ही कमाल का room meter है अगर इसकी quality की बात करें quality बहुत ही बेतरीन है और अगर इसकी कमियों के बारे मात करें तो इसके अंदर मुझे एक ही कमी लगी कि इसके जो fan की speed है उसे हम control नहीं कर सकते fan की speed को control करने का कोई भी option यहाँ पर नहीं मिलता है लेकिन इस छोटी सी कमी के बाब जूद भी यह room meter बहुत ही कमाल का है अगर आप इसे purchase करना चाहो तो इसका buy link मैं नीचे description में दे रखा है वहाँ से जाकर आप इसे purchase कर सकते हो आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों मिलते हैं अपने next वीडियो में तब तक के लिए जैहिन वंदे मातरव झाल